नमस्कार में हूँ रिना यादम आप देख रहें NB TV आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें साथ ही नौटिफिकेशन पाने के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले आए देखते हैं इस वक्त की बड़ी ख़बर तो आकपर के सास्त्री वार्ट सिटी मौल के पीछे रहने वाले मनलोई परिवार के घर में घुसकर भीक मांगने वालोंने बेग उठा कर ले गए जिसमें नगदी साइड मंगल सूत्र और यर्रिंग रखे हुए थे घटना के बाद जब घर के पिछले कमरे में काम कर रही प पहले रेकी करते हैं फिर भीक मांगने के बहाने लोगों के घर जाते हैं घर में यदि कोई ना हो या घर में आवाज लगाने पर कोई निकल कर ना आए तो खुद घर में घुसकर सामान उठा कर हाथ साफ कर देते हैं जी हां ऐसा ही बाक्या देखने को मिला है सोहाकपुर के सास्त्री वार्ड इस्तित चोधरी आरा मसीन के पीछे निवास करने वाले गणेश राम मंदलोई की घर गटना शनिवार सुभें दस बजे से साले दस बजे की बीच की बताई जा रही है जब गणेश मंदलोई की पतनी पूर्णीमा मंदलोई घर के पीछे काम कर रही थी उस बीच घर के बाहर भीक मांगने वाले तीन लोग आये और मच्छर जाली वाला दरवाजा खोल कर घर में घुसे और बेग उठा कर ले गए जिसमें जेवर से करीब साथ हजार रुपे रखे हुए थे घटना के बाद परिजनों ने थाने में फायर दर्ज कराने के लिए आविदन दिया है उसके बाद शनिवार की साम को इस थानी थाने से एसाई अरजुन वर्दिया और हेट कांस्टेबल विरिंद चुकला ने परताल किया है फिलाल मामले को लेकर मुकदमा दर्ज नहीं क् वहीं संदिक लोगों की पहचान को लेकर एक CCTV फुटेज भी मिला है जिसमें पडोस के लोगों ने उन्हें भीक मांगने वालों के रूप में पहचान की है नगर में हुई इस प्रकार की घटना से लोग अब सचेत हो गए हैं और घर के दरवाजे में कुंडी लगाना शु झाल